Hey guys, welcome to my YouTube channel. तो जैसे कि आप सबको पता है, मैंने क्वेश्चन नंबर 16 आपको बोला था कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन नंबर 15 तक मैं आपको करा चुकी हूँ। Question number 16, which state government has recently launched the घरों की पहचान चेली का नाम, यानी कि घर की पहचान बेटी के नाम, इस योजना को, इस स्कीम को किस राज्य की गवर्नमेंट ने शुरू किया है? आपका राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने नैनीताल में 42 करोड़ रुपए की घरों की पहचान चेली के नाम, बेटी का नाम घर की पहचान है कार्यक्रम, प्रोग्राम और जो यहाँ की डेवलपमेंट प्रोग्राम्स यानी कि योजनाएं हैं, स्कीम्स हैं, उनका यहाँ पर शुभारंभ किया है। प्रारंभ में इस योजना को नैनीताल में ही शुरू किया गया और बाद में इसे पूरे उत्तराखंड में विस्तारित किया जाना है। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 17 है, which state government has recently launched the Antyodaya Parivar Utthan Yojana, यानी कि स्कीम को यहाँ पर जो है शुरू किया, यानी कि which state government has recently launch the Antyodaya Parivar Utthan scheme, यानी कि किस राज्य की सरकार ने अंत्योदय परिवार उत्थान योजना को शुरू किया है। आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हरियाणा आपका राइट आंसर हो जाएगा। हरियाणा के वर्तमान में चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। इन्होंने गुरु रविदास जयंती के अवसर पर बीपीएल परिवारों के लिए क्या किया है? अंत्योदय परिवार उत्थान स्कीम को स्टार्ट किया है। इस स्कीम के तहत जो बीपीएल परिवार हैं, फैमिली हैं, इनको फाइनेंशियली हेल्प की जाएगी। पचास हज़ार रुपये को बढ़ाकर यहाँ पर अस्सी हज़ार रुपये कर दी है। इसके अलावा अनुसूचित जाति को उत्पीड़न के मामले में दी जाने वाली जो कानूनी हेल्प है उसको यहाँ पर ग्यारह हज़ार रुपये से बढ़ाकर कितना कर दिया है? इक्कीस हज़ार रुपये भी कर दिया है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 है, हाँ, रिसेंटली इन विच स्टेट देखो अपना प्रदेश कैंपेन वाज लॉन्च। तो यहाँ पर आपको बताना है कि किस राज्य में देखो अपना प्रदेश अभियान शुरू किया गया है। रिसेंटली इन विच स्टेट देखो अपना प्रदेश कैंपेन वाज लॉन्च्ड। ये कैंपेन आपका लॉन्च किया गया है अरुणाचल प्रदेश के द्वारा। ऑप्शन आपका डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
अरुणाचल प्रदेश के CM chief minister Pema Khandu ji ने ईटानगर, कैपिटल क्या है इसकी, अरुणाचल की ईटानगर, ईटानगर में दोरजी खांडू कन्वेंशन सेंटर में, कौन से दोरजी खांडू कन्वेंशन सेंटर में एक समारोह का आयोजन किया गया था और उसी दौरान यहाँ पर देखो अपना प्रदेश कैंपेन की शुरुआत की थी। अरुणाचल प्रदेश राज्य में कोरोना वायरस की वजह से पर्यटन के क्षेत्र में जो कमी आई थी उसको मद्देनज़र रखते हुए मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने इस अभियान की यहाँ पर यानी कि इस अभियान को, इस कैंपेन को लॉन्च किया था। क्वेश्चन नंबर 19 है, Which state government recently launched the Kaushalya Matritva scheme? तो कौशल्या मातृत्व स्कीम को, योजना को किस राज्य के द्वारा मैटरनिटी यानी कि कौशल्या मैटरनिटी स्कीम को शुरू किया है? तो कौशल्या मातृत्व योजना यानी कि कौशल्या मैटरनिटी स्कीम को लॉन्च किया गया है किस राज्य के द्वारा? आपका राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के चीफ मिनिस्टर हैं भूपेश बघेल, इन्हीं के द्वारा कौशल्या मैटरनिटी स्कीम, कौशल्या मातृत्व योजना को शुरू किया गया है। एम क्या है इस योजना को शुरू करने का? इस योजना को शुरू करने का उद्देश्य है बालिका यानी यदि लड़की यानी कि गर्ल्स का जन्म होता है तो जन्म पर, उसके बर्थ पर माताओं को प्रोत्साहन राशि प्रोवाइड कराई जाएगी, जिसकी मदद से माता अपने बच्चों को कुपोषण से बचा सकती है। और जो आपकी कौशल्या मैटरनिटी स्कीम है इसके तहत बच्चे की माता को 5000 रुपये की राशि उनके अकाउंट में जमा करवा दी जाएगी। बहुत ही अच्छी स्कीम है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 20 है, which state government has recently launched यहाँ पर एक थाली एक तरकारी स्कीम को शुरू किया है? तो यह आपको बताना है कि कौन सी राज्य सरकार है जिसने एक थाली एक तरकारी स्कीम को लॉन्च किया है। तो ये किया है अपने उत्तर प्रदेश ने। ऑप्शन आपका सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक थाली एक तरकारी स्कीम की शुरुआत करी है और इस योजना का मुख्य उद्देश्य लोगों को हरी सब्जी की आपूर्ति कम दामों में यानी कि कम प्राइस में हरी सब्जी प्रोवाइड कराना है, जिसके लिए राज्य सरकार का एक बड़ा ही यहाँ पर ये कदम है और एक बड़ा हब भी यहाँ पर स्थापित करेगी यानी कि स्टेबलाइज करेगी उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट।
क्वेश्चन नंबर 21 है, recently in which union territory super 75 scholarship scheme was launched. तो किस केंद्र शासित प्रदेश में सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना शुरू करी है? आपका राइट आंसर हो जाएगा option D, Jammu and Kashmir. Jammu and Kashmir was launched super 75 scholarship scheme. इस scheme का उद्देश्य क्या है? इस scheme को लॉन्च किया है जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2021 के अवसर पर। मेधावी लड़कियों के लिए सुपर 75 स्कॉलरशिप scheme छात्रवृत्ति योजना शुरू करी। इस योजना का मूल उद्देश्य है महिलाओं की शिक्षा और उद्यमशील, जो उद्यमशीलता है उसको यहाँ पर सुविधाजनक बनाना। क्वेश्चन नंबर 22 है, which state government has recently the Arjun Sahayak irrigation project, यानी कि अर्जुन सहायक सिंचाई परियोजना को किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ धसान नदी, धसान रिवर है और इसी धसान रिवर पर ये परियोजना बनाई जा रही है। इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है कि उत्तर प्रदेश के जो बांदा, महोबा, हमीरपुर के 168 विलेज हैं उसमें 1.50 लाख किसानों को सिंचाई की सुविधा प्रोवाइड कराना है। इस परियोजना को पूरा करने के बाद जो लगभग लगभग है 4 लाख लोगों को शुद्ध पेयजल ड्रिंकिंग वाटर यहाँ पर मिल सकता है। और इसको करने में, इस परियोजना को यहाँ पर, इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में जो लागत आएगी, जो खर्चा किया जाएगा वो है 2600 करोड़। ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 23 है। देखिए जितने भी मैं यहाँ पर क्वेश्चन आपको करा रही हूँ सभी के सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड हैं। In which name has the government of India launched a scheme to provide the, यहाँ पर क्या हो जाएगा, cheapest LED bulbs in rural areas, यानी कि भारत सरकार ने ग्रामीण क्षेत्रों में सबसे सस्ते एलईडी यानी कि चीपेस्ट एलईडी बल्ब, जो सबसे सस्ते एलईडी बल्ब होते हैं, प्रदान करने के लिए किस नाम से scheme को यहाँ पर शुरू किया है? तो यहाँ पर इस scheme का नाम है ग्राम उजाला योजना या scheme. ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। बिजली और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री के द्वारा यहाँ पर क्या किया गया है, जो प्रधानमंत्री लोकसभा क्षेत्र वाराणसी में ग्राम उजाला योजना की शुरुआत की गई यहाँ से, और यह योजना ग्रामीण क्षेत्र में दुनिया के सबसे सस्ते एलईडी बल्ब टेन रुपये में प्रदान करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ है, Recently the farmers of which state started fresh fruit cake movement, यानी कि किस राज्य के किसानों ने, फार्मर्स ने क्या करा है, फ्रेश फ्रूट केक मूवमेंट को शुरू किया है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर महाराष्ट्र। ऑप्शन आपका डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, which state government started the corona warriors scheme, किस राज्य की सरकार ने कोरोना वॉरियर्स की यहाँ पर योजना स्कीम को शुरू किया है? आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन सी मध्य प्रदेश हो जाएगा। और इस कोरोना वॉरियर्स योजना के तहत क्या होगा कि जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनके भविष्य को सुरक्षित करने के लिए कोरोना से यदि मृत्यु होने पर उनके परिवार को फाइव फिफ्टी लाख रुपए का यहाँ पर फाइनेंशियली उनको यहाँ पर प्रोवाइड करा दी जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है आपका, recently which state has announced the Gopabandhu Sampadika Swasthya यानी कि health insurance scheme. Gopabandhu Sampadika health insurance scheme स्वास्थ्य बीमा योजना की घोषणा किस राज्य ने करी है? तो ये आपका शुरू किया है किसने? ऑप्शन बी ओडिशा गवर्नमेंट ने। और इसमें दो लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान किया जाएगा। ऑप्शन आपका बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर है और व्हीलर द्वीप आपका कहाँ पर है, जिसका अब नाम हो गया है एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, ये आपका उड़ीसा में ही स्थित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि which state government has recently launched the Ayush Ghar Dwar programme. तो कौन सी यहाँ पर प्रोग्राम है, कौन सा ऐसा राज्य है जिसने आयुष घर द्वार यानी कि आयुष घर द्वार प्रोग्राम को शुरू किया है? आपका राइट आंसर हो जाएगा option A Himachal Pradesh. Option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर क्वेश्चन देखिएगा और आज का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। बहुत ही सेलेक्टेड यहाँ पर मैंने क्वेश्चंस कराए हैं, I hope आपको अच्छा लगा होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, which state government launched an initiative Initiative called medicine medicine from the sky? Which state government launched an initiative called Medicine from the Sky? यानी कि आपको बताना है कि किस राज्य सरकार ने आकाश से दवा, यानी स्काई मतलब आकाश से दवा नामक जो इनिशिएटिव है, पहल है, इसकी शुरुआत करी है। इसकी शुरुआत करी है तेलंगाना ने। ऑप्शन आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तेलंगाना ने ड्रोन के माध्यम से दवाओं की डिलीवरी से जुड़ी अपनी तरह की पहली परियोजना को यहाँ पर शुरू किया, जो महत्वाकांक्षी आकाश से दवा मेडिसिन फ्रॉम the sky का पायलट परीक्षण यहाँ पर इनने शुरू किया था। ऑप्शन आपका डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आपके लिए क्वेश्चन है, तेलंगाना का गठन कब हुआ, किससे अलग हुआ और तेलंगाना की राजधानी क्या है? ऑप्शन आप क्वेश्चन का आपका डी हो जाएगा। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। Thank you so much.